जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर हिंदी प्रैक्टिस सेट अपना ए तीन है। बहुत ही महत्वपूर्ण अपने यहाँ पर क्वेश्चन से क्वेश्चन है, प्रैक्टिस सेट है ए तीन, और इसके पहले के दो पार्ट भी आपके अपलोड हो चुके हैं, तो भाई भी आप देखना ना भूलें। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जूनियर हाई स्कूल की जो भी तैयारी कर रहे हैं। तो आज का यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उससे पहले सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर लें और इसी तरह की और टेस्ट अगर आप देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके यहाँ तक पहुँचे। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं कि अब लो नसानी अब ना नशे हो किसकी काव्य पंक्ति है? सूरदास, रहीम, तुलसीदास या रसखान। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर एक का आंसर बनता है, तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताते जाएं क्या होगा इसका सही आंसर। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है तुलसीदास, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दो आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ब्रजभाषा काव्य की बृहत्तरी में किसे शामिल नहीं किया गया है। देखिए नहीं किया गया है शामिल, तो किसको शामिल नहीं किया गया है ये बताना है। भारतेंदु, सत्यनारायण कवि रत्न, रत्नाकर या रामचरित मानस, सॉरी रामचरित्र उपाध्याय। तो क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर है आपका रामचरित उपाध्याय आपका सही आंसर है। इनको जो है ब्रजभाषा काव्य की बृहत्तरी में शामिल नहीं किया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन है आपका, गीत फरोश नाम से अपना प्रथम काव्य संग्रह किसने रचा है? गिरिजा कुमार माथुर, शमशेर बहादुर सिंह, भवानी प्रसाद मिश्र या धर्मवीर भारती। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आपका जो सही आंसर है वह आप, आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर तीन का राइट आंसर क्या है? गीत फरोश नाम से अपना प्रथम काव्य संग्रह किसने रचा है? तीन का राइट आंसर है आपका भवानी प्रसाद मिश्र, आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार आपसे यहाँ पर पूछा है, डगमग, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर चार पूछा है, चार डग हमने भरा तो क्या किया, निम्नलिखित में से यह काव्य पंक्ति किसकी है? चार डग हमने भरा तो क्या किया, यह काव्यपंक्ति हरिऔध, महादेवी वर्मा, मैथिली शरण गुप्त या निराला। तो ये काव्यपंक्ति बताना है किसकी है। तो क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है हरिऔध, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पांच आपसे पूछा है, प्रताप नारायण मिश्र ने निम्नलिखित निबंधों में से किसे लिखा है? तो यहाँ पर आपके चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच आपसे यहाँ पर पूछा है, तो आपके लिए बताना है कि प्रताप नारायण मिश्र ने इनमें से कौन सा निबंध लिखा है। तो निबंधों में किसे लिखा है ये आपके लिए बताना है। तो पांच का राइट आंसर है बात, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है बात। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर छह पूछा है, विद्यापति इनमें से किस रचना के आधार पर मैथिल कोकिल कहलाए? पदावली, कीर्तिलता, कीर्ति पताका या उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर छः का आंसर बताना है। तो छः का आपका जो सही आंसर है वह है आपका छः का राइट आंसर विकल्प नंबर एक, यानी कि पदावली। पदावली आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, पदावली राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात आपसे यहाँ पर पूछा है, मजदूरी और प्रेम शीर्षक निबंध के लेखक की एक रचना है।
साहित्य की महत्ता, मेरी जन्मभूमि, आचरण की सभ्यता या बंजारा मन। तो क्वेश्चन नंबर सात का आपका जो सही आंसर है मजदूरी और प्रेम शीर्षक निबंध के लेखक की एक रचना है। तो क्वेश्चन नंबर सात का डी राइट आंसर है, बंजारा मन आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि भाषा निबंध मति मंजुल मात नोती किस कवि द्वारा रचित श्लोक श्लोक का अंश है? वाल्मीकि, तुलसीदास, कालिदास या जयदेव। तो भाषा निबंध मति मंजुल मात नोती किस कवि द्वारा रचित श्लोक का अंश है? तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर है तुलसीदास। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर नौ आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर नौ आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि प्रसिद्ध समीक्षक रामेश, रमेश कुंतल मेघ को उनकी किस कृति के लिए वर्ष 2017 का साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था? तो वर्ष 2017 का जो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया था रमेश कुंतल मेघ जी को, तो उनकी किस कृति के लिए ये जो है इनको पुरस्कार मिला था? तो क्वेश्चन नंबर नौ का आपका जो सही आंसर है वह है आपका क्या है राइट आंसर? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विश्व मिथक सतीश सागर आपका यहाँ पर सही आंसर है। सागर जो है विश्व मिथक सरित सागर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस आपसे यहाँ पर पूछा गया है लघु मानव की धारणा किसकी प्रवृत्तिगत विशेषता है? नई कविता, प्रगतिवाद या दलित विमर्श या छायावाद। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है लघु मानव की धारणा किसकी प्रवृत्तिगत विशेषता है? तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि नई कविता। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या पूछा है, मैं साहित्य को मनुष्य की दृष्टि से देखने का पक्षपाती हूँ, यह कथन किसने कहा है? ये कथन आपके लिए बताना है, ये कथन किसने कहा है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह हजारी प्रसाद द्विवेदी, प्रसाद नगेंद्र या अज्ञेय। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आपका जो सही आंसर है कि ये जो कथन कहा है वह किसने कहा है? तो ग्यारह का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। हजारी प्रसाद द्विवेदी राइट आंसर है। समानांतर कहानी के प्रवर्तक कौन है? मोहन राकेश, कमलेश्वर, राजेंद्र यादव या हिमांशु जोशी। क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर बताना है, तो बारह का राइट आंसर है कमलेश्वर, विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, जायसी नामक समीक्षा कृति के लेखक हैं तो शिव सहाय पाठक हैं या वासुदेव शरण अग्रवाल, विजय देव नारायण शाही या रामचंद्र शुक्ल। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का आपका जो सही आंसर है, तेरह का राइट आंसर है आपका विजय देव नारायण शाही, जायसी नामक समीक्षा कृति के लेखक हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह आपसे क्या पूछा गया है, हिंदी भाषा की मासिक पत्रिका वागर्थ कहाँ से प्रकाशित होती है? तो ये कलकत्ता से, मुंबई से, नई दिल्ली से या चंडीगढ़ से। तो ये प्रकाशित कहाँ से होती है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर एक यानी कि कलकत्ता आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, द्वैतवाद किस आचार्य द्वारा प्रवर्तित संप्रदाय है? निम्बार्काचार्य, रामानुजाचार्य, विष्णु स्वामी या मध्वाचार्य? तो द्वैतवाद बताना है तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा मध्वाचार्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी। क्वेश्चन नंबर आपका सोलह यहाँ पर पूछा है, पंच पांडव चरित रास के रचयिता हैं शालिभद्र सूरी, नरपति नाल्य, आसगु कवि, आसगु या दलपति विजय। तो क्वेश्चन नंबर सोलह का पंच पांडव चरित रास के रचयिता कौन है? तो सोलह का राइट आंसर है आपका शालिभद्र सूरी, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, वीरता जब भागती है तो आप अपने पीछे राजनीति के चल छिद्र की धूल उड़ाती है। उपरोक्त कथन प्रसाद के किस नाटक का है, ये आपके लिए बताना है कि वीरता जब भागती है तो अपने पीछे राजनीति के छल छिद्र की धूल उड़ाती है। ये कथन प्रसाद जी के किस नाटक का है? अजातशत्रु, चंद्रगुप्त, स्कंदगुप्त, ध्रुव स्वामिनी। तो सत्रह का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका डी, ध्रुव स्वामिनी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, इनमें से कौन सा कवि नक्यनवाद से जुड़ा है? नक्यनवाद से कौन से कवि जुड़े हैं? केसरी कुमार, नरेश मेहता, केदार नाथ केदार अग्रवाल, केदारनाथ अग्रवाल। तो क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर नक्यनवाद से जो कवि जुड़े हुए हैं वह कौन है? तो आपका सही आंसर है केसरी कुमार, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपसे पूछा है, अपने अपने अजनबी उपन्यास के लेखक कौन है? महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा है, अपने अपने अजनबी और ये उपन्यास के जो लेखक हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय या प्रभाकर माचवे या भगवती चरण वर्मा या यशपाल। तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर है कि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय आपका विकल्प नंबर एक सही आंसर है। अज्ञेय जी अपने अपने अजनबी उपन्यास के लेखक हैं। वह हृदय नहीं पत्थर है, वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। यह प्रसिद्ध काव्य पंक्ति निम्नलिखित में से किस कवि द्वारा रचित हैं? गया प्रसाद शुक्ल सनेही, मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी या रामनरेश त्रिपाठी। तो 20 का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा गया प्रसाद शुक्ल सनेही, विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है गया प्रसाद शुक्ल सनेही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 21 पूछा, इनमें से कौन सा कवि जो है सतसईकार है? क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर बताना है तो 21 का सही आंसर है केशवदास पद्माकर या सिया रामशरण गुप्त या वियोगी हरि। तो 21 का आपका वियोगी हरि आनी की विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 22 है, इनमें से किस कवि को एक भारतीय आत्मा उपनाम से जाना जाता है? एक भारतीय आत्मा उपनाम से जाना जाता है माखनलाल चतुर्वेदी जी को, मैथिली शरण गुप्त, बालकृष्ण भर, बालकृष्ण शर्मा नवीन या श्रीधर पाठक। तो 22 का विकल्प नंबर एक माखनलाल चतुर्वेदी आपका सही आंसर है। एक भारतीय आत्मा के नाम से इनको जो है उपनाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, तो तीसरी सत्ता उपन्यास के लेखक इनका क्या नाम है?
तीसरी सत्ता उपन्यास के लेखक का नाम बताना है, गिरजा गिरि, गिरिराज किशोर, गोविंद मिश्र, श्रीलाल शुक्ल या निर्मल वर्मा। तो क्वेश्चन नंबर तेईस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर एक, यानी कि गिरिराज किशोर आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस पूछा है, हरिदास संप्रदाय को अन्य नाम से भी पुकारा जाता है, वह नाम क्या है? अष्टछाप संप्रदाय या राधा वल्लभ संप्रदाय या चिंता चित्त चिंत्या चित्त संप्रदाय या सखी संप्रदाय। तो हरिदास संप्रदाय को अन्य किस नाम से पुकारा जाता है? तो चौबीस का आपका सी राइट आंसर है, सखी संप्रदाय। सखी संप्रदाय आपका सही आंसर है। हिंदी नवरत्न एक आलोचनात्मक कृति है जिसके आलोचक रचनाकार हैं शिव सिंह सरोज हैं, रामचंद्र शुक्ल, मिश्र बंधु या श्याम सुंदर दास। तो क्वेश्चन नंबर 25 का आपका जो सही आंसर है वह है आपका 25 का आपका यहाँ पर मिश्र बंधु आपका राइट आंसर है, हिंदी नवरत्न के लेखक। अगला क्वेश्चन है, कलम का सिपाही हिंदी गद्य की किस विधा की रचना है? आत्मकथा, संस्मरण, रिपोर्ताज या जीवनी। क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर बताना है, कलम का सिपाही हिंदी गद्य की किस विधा की जो है रचना है? तो 26 का सही आंसर है विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी, यानी कि जीवनी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 27 पूछा है, क्या है कलाधर उपनाम से रचना करने वाले का उपनाम क्या है? तो कलाधर उपनाम से रचना करने वाले का नाम क्या है ये बताने, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या जयशंकर प्रसाद। सत्ताईस का आपका विकल्प नंबर यहाँ पर जयशंकर प्रसाद यानी कि विकल्प नंबर डी राइट आंसर है, बिल्कुल सही विकल्प number D right answer. Question number अट्ठाईस, धर्म की रसात्मक अनुभूति का नाम भक्ति है। उपरोक्त कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो है किस निबंध का अंश है? श्रद्धा और भक्ति, लोभ और प्रीति, मानस की धर्मभूमि या कविता क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही आंसर है वह है आपका कि मानस की धर्मभूमि आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, भविष्यत कहा किसकी रचना है? तो राम से है, धनपाल, देवसेन या पुष्पदंत। तो राम से भविष्यत कहा किसकी रचना है? उनतीस का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि धनपाल। धनपाल आपका यहाँ पर उनतीस का विकल्प number C right answer. Question number तीस क्या पूछा गया है? भारत दुर्दशा की रचनाकार जयशंकर प्रसाद, भारतेंदु हरिश्चंद्र, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, डॉक्टर लक्ष्मी नारायण लक्ष्मी नारायण लाल। तो भारत दुर्दशा के जो रचनाकार हैं तीस का राइट आंसर विकल्प नंबर सी भारतेंदु हरिश्चंद्र। रीति रीतिबद्ध कवि देव हैं, अलंकारवादी, वक्रोक्तिवादी, रीतिवादी या रसवादी। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस का आपका जो सही आंसर है वह इकतीस का विकल्प नंबर डी यानी कि रसवादी आपका यहाँ पर सही आंसर है। रसवादी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, गीत गोविंद के रचयिता हैं। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, गीत गोविंद के रचयिता कालिदास, भारवि, बाणभट्ट या जयदेव।
तो गीत गोविंद की पूछा है तो गीत गोविंद में आपके हो जाएंगे जयदेव, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, इनमें से किस कवि जो है इनमें से एक कवि अष्टछाप में नहीं है, वह कौन से कवि हैं जो अष्टछाप में नहीं है? कृष्णदास, चीत स्वामी, चतुर्भुजदास या गोविंद दास। तो आपका तैंतीस का राइट आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर यहाँ पर डी गोविंद दास आपका यहाँ पर सही आंसर है, गोविंद दास राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, बीसलदेव रासो के रचयिता हैं चंदबरदाई, जगनिक या नरपति नाल्य या स्वयंभू। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर राइट आंसर विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी यानी कि नरपति नाल्य आपका सही आंसर है। तो बीसलदेव रासो के रचयिता हैं तो नरपति नाल्य आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है कीर्ति पताकी का, कीर्ति पताका के रचनाकार का नाम बताना है, विद्यापति, सूरदास, रामानंद या विष्णुदास। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का सही आंसर बताना है, तो पैंतीस का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर है विद्यापति, विद्यापति आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस क्या पूछा गया है कि देखिए निम्नलिखित में विष्णु प्रभाकर लिखित यात्रा वृत्त कौन सा है? घट घाट घाट का पानी, ज्योतिपुंज, हिमालय, सागर की आर पार या दर दरख्तों के पार, दरख्तों के पार शाम। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्या है राइट आंसर छत्तीस का विकल्प नंबर आपका ज्योतिपुंज हिमालय राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, जयशंकर प्रसाद की किस नाटक में कॉर्नेलिया पात्र हैं? तो कॉर्नेलिया पात्र हैं स्कंदगुप्त में, विशाख में, चंद्रगुप्त में या अजातशत्रु में। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है सैंतीस का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर चंद्रगुप्त, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस क्या पूछा है कि निम्नलिखित ग्रंथों में से कौन सा ग्रंथ रीतिकालीन नहीं है? हिमतरंगिणी या हिमत हिमतरंगिणी या रस रहस्य या जगत विनोद। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है, तो आपका यहाँ पर राइट का क्या आंसर होगा अड़तीस का, अड़तीस का आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर राइट आंसर है, विकल्प नंबर सी बिल्कुल सही। सभी लोग वीडियो को लाइक अवश्य कर लें जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है। और क्वेश्चन नंबर उनतालीस, प्रवासी के गीत के रचनाकार कौन है? नरेंद्र शर्मा, भगवती चरण वर्मा, हरिवंश राय बच्चन या हरिकृष्ण प्रेमी। तो उनतालीस का आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, नरेंद्र शर्मा आपका सही आंसर है, प्रवासी के गीत नरेंद्र शर्मा। यहाँ पर आपका क्वेश्चन दिया है कि सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है, तो यहाँ पर देखिए सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करते हैं। जूही की कली ये कविता है और इसके जो रचनाकार हैं निराला हैं। फिर है नौका विहार, नौका विहार के कौन हो जाएंगे? तो नौका विहार के हो जाएंगे सुमित्रा नंदन पंत। नदी के दीप अज्ञेय और पुष्प की अभिलाषा तो माखनलाल चतुर्वेदी। इस प्रकार आपके यहाँ पर सूची सम्मिलित हो गई। विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर था, एक आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही यहाँ पर जिन्होंने एक बताया है चालीस का उनका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस पूछा गया है, अर्धनारीश्वर निबंध संग्रह की रचनाकार का नाम बताना है। अर्धनारीश्वर ये निबंध संग्रह और इसके जो रचनाकार हैं वह कौन है? तो आपके लिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, इकतालीस का सही आंसर जो होगा वह आपका अर्धनारीश्वर निबंध संग्रह की रचनाकार हैं, तो विकल्प नंबर आपका बी रामधारी सिंह दिनकर राइट आंसर है। नाटक और नाटककार की दृष्टि से ये एक युग्म अशुद्ध है। अशुद्ध युग्म बताना है, यहाँ पर आपके चार विकल्प दिए गए हैं, कौन सा है अशुद्ध युग्म यहाँ पर आप बताइए। क्वेश्चन नंबर बयालीस का राइट आंसर, तो बयालीस का आपका राइट आंसर है आषाढ़ का एक दिन सुरेंद्र वर्मा, ये जो है अशुद्ध युग्म है, तो बयालीस का आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तैंतालीस पूछा है, ब्रज भाषा का विकास किस अपभ्रंश से हुआ है? शौरसेनी, मगही, पैशाची या अर्धमागधी। तो ब्रज भाषा का विकास जो हुआ है वह किस अपभ्रंश से हुआ है? तो तैंतालीस का आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि शौरसेनी आपका सही आंसर है। ब्रजबुली का संबंध है बंगाल से, उत्तर प्रदेश से, राजस्थान से या मध्य प्रदेश से। ब्रज बुली का संबंध है तो आपका यहाँ पर चवालीस का सही आंसर क्या होगा? तो बंगाल से, बंगाल यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, पश्चिमी हिंदी की सर्वाधिक प्रमुख बोली इनमें से कौन है? तो पश्चिमी हिंदी की बताना है तो 45 का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक यानी कि ब्रजभाषा। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, कौरवी भाषा का उदय किससे हुआ है? पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी या बिहारी। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस का सही आंसर है कि कौरवी भाषा का जो उदय हुआ है किससे हुआ है? तो आपका छियालीस का विकल्प नंबर यहाँ पर जो राइट आंसर है एक राइट आंसर पश्चिमी हिंदी आपका यहाँ पर छियालीस का एक। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, सैंतालीसवां क्वेश्चन, छत्तीसगढ़ी भाषा किस भाषा की बोली है? छत्तीसगढ़ी किस भाषा की बोली है? पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी या पूर्वी हिंदी। तो क्वेश्चन नंबर सैंतालीस का विकल्प नंबर आपका पूर्वी हिंदी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, किस क्षेत्र की बोली को काशिका कहा गया है? भीलवाड़ा, वाराणसी, दिल्ली या सूरत। तो क्वेश्चन नंबर अड़तालीस का सही आंसर बताना है। तो अड़तालीस का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर सी यानी कि वाराणसी। वाराणसी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर है आपका उनचास, अंगिका किस राज्य की बोली है? अंगिका बताना है। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर उनचास का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी यानी कि बिहार आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पचास है, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान सभा ने हिंदी को भारतीय संघ की कौन सी भाषा का दर्जा दिया है? राजभाषा, लोकभाषा या राष्ट्रभाषा या संपर्क भाषा। तो पचास का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा राजभाषा, एक विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन पूछा है, भारत में हिंदी को संविधान की किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया है? संविधान की किस धारा के अंतर्गत राजभाषा घोषित किया हिंदी को भारत में? तो इक्यावन का विकल्प नंबर एक है कि धारा तीन सौ तैंतालीस एक आपका यहाँ पर सही आंसर। देवनागरी लिपि का सर्वप्रथम प्रयोग किस राज्य में हुआ जो है माना जाता है? महाराष्ट्र, राजस्थान, पंजाब या गुजरात।
क्वेश्चन नंबर बावन का सही आंसर बताना है तो बावन का आपका यहाँ पर गुजरात राइट आंसर, विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है रामध्या राम ध्यान मंजरी के रचयिता कौन है? तो तुलसीदास है या स्वामी अग्रदास, केशवदास या हृदय राम। तो क्वेश्चन नंबर तिरपन का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर तिरपन का स्वामी अग्रदास जो है ध्यान राम ध्यान मंजरी के रचयिता है, तो तिरपन का विकल्प नंबर सी राइट आंसर आपका यहाँ पर। निम्नलिखित में से कौन सा खंड काव्य रामनरेश त्रिपाठी का नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे, नहीं है, कौन सा नहीं है? मिलन, पथिक, स्वप्न, नहुस। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर चौवन का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर नहुस आपका राइट आंसर होगा। नहुस जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पचपन है कि बाल कृष्ण भट्ट द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है? तो यहाँ पर बालकृष्ण भट्ट जी का एक उपन्यास है रचित, इनमें से बताइए कौन सा है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर पचपन, पचपन का सही आंसर है आपका यहाँ पर सौ अजान एक सुजान आपका सही आंसर है। अपनी खबर किस लेखक की आत्मकथा है? पांडे बेचन शर्मा, उग्र, राहुल सांकृत्यायन, रामविलास शर्मा या श्याम सुंदर दास। तो छप्पन का आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि पांडे बेचन शर्मा उग्र आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर संतावन है, दिए गए विकल्पों में से कौन सा अतुल अतुल का समानार्थी शब्द नहीं है? अनोखा, अनुपम, अनल या अपूर्व अपूर्व। तो आपके यहाँ पर संतावन का जो सही आंसर है कि कौन सा अतुल का समानार्थी शब्द नहीं है, तो संतावन का आपका बी राइट आंसर है, अनल आपका सही आंसर है। निम्नलिखित शब्दों में से अनेकार्थक है, अनेकार्थक है साहस, अंबर, पुस्तक या बालक। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अंठावन है, अंठावन का जो सही आंसर है वह है आपका अंबर, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनसठ है कि कूलन में, केली में, कछारन में, गुंजन में, क्यारन में कल, कलित क्लीन, कलित कलीन निलंकित है। इस काव्य पंक्ति में कौन सा अलंकार है? अनुप्रास या यमक, श्लेष, रूपक। तो आपका सही आंसर है उनसठ का विकल्प नंबर एक, यानी कि अनुप्रास आपका यहाँ पर उनसठ का। क्वेश्चन नंबर आपका साठ है, मुदित मनोहर मानस देखा पंक्ति में अलंकार है, यमक, रूपक, अनु उपमा या रूप अनुप्रास। तो क्वेश्चन नंबर पचास का सही आंसर बताना है, तो पचास का आपका अनुप्रास आपका राइट आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी कौन सी है? यहाँ पर आपके लिए शुद्ध वर्तनी बताना है क्वेश्चन नंबर इकसठ में, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इकसठ का सही आंसर है अनधिकार, अनधिकार आपका यहाँ पर सही आंसर है, तो विकल्प नंबर एक राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बासठ है, कली कुटुल, कली कुटिल जीव निस्तार हित वाल्मीकि तुलसी भयो, कथन है रामचरण दास का, नाभादास, रघुवीर दास या हरि राम व्यास। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बासठ का विकल्प नंबर बी नाभादास आपका यहाँ पर सही आंसर है, नाभादास आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तिरसठ क्या पूछा गया है, खेती ना किसान को, खेती ना किसान को, भिखारी को ना भीख, बलि बनिक को ना बनिज, ना चाकर को चाकरी, पंक्ति में कौन सी कृति से संबंधित है? जो तुलसी की जो है किस कृति से संबंधित है, ये पंक्तियां आपके लिए बताना है। रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली या गीतावली। तिरसठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका बी यानी कि कवितावली आपका यहाँ पर सही आंसर है। जहांगीर जसचंद्रिका रचना किसकी है? केशवदास, भूषण, राम, मतीराम या दीप। तो क्वेश्चन नंबर चौंसठ का आपका सही आंसर है जहांगीर जसचंद्रिका किसकी रचना है? चौंसठ का सही आंसर है विकल्प नंबर एक केशवदास आपका सही आंसर। निम्न में से वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है? प्रादेशिक, प्राप्त, माधुर्य या प्रमाणिक। तो अशुद्ध शब्द बताना है। तो पैंसठ का आपका राइट आंसर है डी यानी कि प्रमाणिक आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? संज्ञा का भेद नहीं होता। तो व्यक्तिवाचक, निजवाचक, निजवाचक, जातिवाचक या भाववाचक। तो संज्ञा का भेद नहीं होता तो छियासठ का सही आंसर आपका यहाँ पर जो है निजवाचक आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर सी। निम्न में से कौन सा अव्ययी भाव समास है? नहीं है, नहीं है पूछा है आपसे, तो नहीं में आपका बासठ का सही, सॉरी सड़सठ का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी यानी कि आय व्यय आपका यहाँ पर सही आंसर है। पानी शब्द का वचन क्या है? एक वचन, बहुवचन, सदा वचन या सदा एक वचन, सदा बहुवचन या सदा एक वचन। तो क्वेश्चन नंबर अड़सठ का सही आंसर है पानी शब्द का वचन क्या है? तो अड़सठ का आपका डी राइट आंसर सदा एक वचन। निम्न में से कौन सा शब्द विशेषण है? आगरा, घर, चमकीला या लिखना। तो क्वेश्चन नंबर उनहत्तर का आपका जो सही आंसर है, उनहत्तर का राइट आंसर है आपका यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? विकल्प नंबर बी यानी कि चमकीला। स्वर संधि का उदाहरण बताना है, अनियब या किंचित या ताद्रुप या नीरस। तो क्वेश्चन नंबर सत्तर का सही आंसर बताना है और सत्तर का जो राइट आंसर है वह विकल्प नंबर एक यानी कि अन्वय। अन्वय आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर इकहत्तर स्वर संधि में किसका मेल होता है? स्वर संधि में किसका मेल होता है? तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है, तो क्वेश्चन नंबर इकहत्तर का राइट आंसर है स्वरों का। स्वरों का आपका यहाँ पर सही आंसर है और यहाँ पर बिल्कुल सही स्वरों का राइट आंसर। संधि का जो उदाहरण पूछा है वह अन्वय है और स्वर संधि में किसका मेल होता है तो आपका इकहत्तर का राइट आंसर है स्वरों का। क्वेश्चन नंबर बहत्तर क्या पूछा है? बहत्तर है कि किस स्वर के उच्चारण में दीर्घ स्वर हो, दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है। तो किस स्वर के उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है? तो आपका राइट आंसर यहाँ पर बहत्तर का विकल्प नंबर प्लुत आपके यहाँ पर सही आंसर है विकल्प number D right answer. Question number आपका यहाँ पर जो अगला पूछा गया है वह देख लेते हैं। यहाँ पर अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि हिंदी का स्वरों, हिंदी स्वरों का वर्गीकरण जब जीव के भाग के आधार पर किया जाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा भेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा? तो कौन सा भेद इसके अंतर्गत नहीं आएगा तिहत्तर में बताना है। तो तिहत्तर का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर डी विवृत स्वर आपका यहाँ पर सही आंसर। हिंदी में कारक के विभक्तियों सहित कितने भेद माने जाते हैं? आठ, सात, चौदह या दस। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर का राइट आंसर है। क्या है राइट आंसर है? तो आपका यहाँ पर चौहत्तर का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक यानी कि आठ आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। अपहरण में उपसर्ग है, हरण, रण, आ, अप। तो क्वेश्चन नंबर पचहत्तर का आपका जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर पचहत्तर का क्या है राइट आंसर, विकल्प नंबर डी अप आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, अनु उपसर्ग से बना शब्द है अनुचर, अंतर, अनुपमा या अनुत्तर। तो क्वेश्चन नंबर छिहत्तर का सही आंसर आपका यहाँ पर जो होगा वह है विकल्प नंबर एक यानी कि अनुचर आपका सही आंसर है। अर्थ के आधार पर वाक्यों के भेद बताइए, दो, छः, सात, चार या आठ। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर का सेवेंटी सेवन यानी कि संतानवे, सतहत्तर का राइट आंसर बताना, सॉरी सतहत्तर का राइट आंसर जो है आपका यहाँ पर वह आठ आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका अठहत्तर पूछा है, अग्रज का सही विलोम क्या होगा, अनुज, छोटा, लघु या सूक्ष्म। तो आपका यहाँ पर अठहत्तर का सही आंसर है अनुज। आपका यहाँ पर सभी के लिए पता होगा अग्रज का सही विलोम अनुज। हिंदी में कुल कितने सर्वनाम होते हैं, नौ, दस, ग्यारह या बारह। तो क्वेश्चन नंबर है उन्यासी, उन्यासी का जो सही आंसर है वह आपका ग्यारह यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर राइट आंसर है। विकल्प नंबर आपका एक नहीं, सॉरी यहाँ पर सी राइट आंसर है यानी कि ग्यारह आपका सही आंसर है उन्यासी का। क्वेश्चन नंबर आपका अस्सी है, अनुरूप में कौन सा समास है, कर्मधारय, अव्ययीभाव, तत्पुरुष या द्विगु। तो क्वेश्चन नंबर अस्सी का आपका जो सही आंसर है अनुरूप में कौन सा समास है, तो अस्सी का आपका सी राइट आंसर है, अव्ययीभाव आपका यहाँ पर सही आंसर है। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं, तीन, छः, चार, दो। तो आपको यहाँ पर कर्म के आधार पर बताना है, तो इक्यासी का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर डी यानी कि दो, दो आपका सही आंसर है। क्वेश्चन आपका यहाँ पर बयासी पूछा है, विभानुभाव व्यभिचारी संयोग का दृश्य दृश्य निष्पत्ति को प्रतिपादित किया है दंडी ने, वामन ने, भरत मुनि ने या अभिनव गुप्त ने। तो बयासी का आपका जो सही आंसर है वह आपका बयासी का विकल्प नंबर बी यानी कि भरत मुनि ने इसको जो है क्या है प्रतिपादित किया है। क्वेश्चन नंबर तिरासी, यहाँ पर कौन सा पद विकृत नहीं होता, संज्ञा, विशेषण, अवयव या क्रिया। तो क्वेश्चन नंबर तिरासी का सही आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे यहाँ पर पूछा है तिरासी और विकल्प नंबर बी अवयव आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौरासी, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है, अमीय या इष्टिका या उलूक या कुपुत्र। तो क्वेश्चन नंबर चौरासी का आपका जो सही आंसर है इसमें आपके लिए तद, तद्भव शब्द कौन सा है, तो चौरासी का एक राइट आंसर है अमी आपका सही आंसर है। संस्कृत भाषा से हिंदी में बिना परिवर्तन किए प्रयुक्त होने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, तद्भव, देशज या तत्सम या विदेशी। तो क्वेश्चन नंबर है आपका पचासी, पचासी का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि तत्सम शब्द कहलाते हैं। तो ये शब्द क्या कहलाते हैं, तत्सम राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, सोमवार, निधि, दया या रक्षा। तो पुल्लिंग बताना है, तो क्वेश्चन नंबर छियासी का आपका जो सही आंसर है वह है आपका पुल्लिंग में सोमवार विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। कौन सा शब्द असुर का पर्यायवाची नहीं है, असुर का पर्यायवाची नहीं पूछा है आपसे, नहीं है तो आपका यहाँ पर सतासी का जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर सी यानी कि धूम्रकेतु। धूम्रकेतु आपका सही आंसर है। छंद से संबंधित गणों की सही संख्या है। छंद से संबंधित गणों की सही संख्या क्या है आपके लिए बताना है, आठ, छः, सात या दस। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर है अट्ठासी, आठ आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नवासी, राम आम खाता है में वाच्य का कौन सा रूप है? इसमें वाच्य का रूप बताना है क्वेश्चन नंबर नवासी में। तो इसमें कौन सा रूप है कि राम आम खाता है? तो आपका यहाँ पर नवासी का सी राइट आंसर है, कर, कर, कर्तव्य वाच्य आपका यहाँ पर सही आंसर है। कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो पुल्लिंग शब्द यहाँ पर आपके लिए बताना है, कौन सा शब्द पुल्लिंग है। यहाँ पर चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं, तो वह शब्द बताना है जो पुल्लिंग है। तो क्वेश्चन नंबर नब्बे का आपका डी राइट आंसर है, न्याय आपका सही आंसर है। क्रिया के उस रूपांतर को क्या कहते हैं जिससे उसके कार्य व्यापार के समय और उसकी पूर्ण अवस्था अथवा अपूर्ण अवस्था का बोध है? तो ये आपके लिए बताना है क्वेश्चन नंबर 91 का राइट आंसर कि क्रिया के उस रूपांतर को क्या कहते हैं जिससे उसके कार्य व्यापार के समय और उसकी पूर्ण अथवा अपूर्ण अवस्था का बोध है। संज्ञा, परिमाण, बोधक विशेषण, काल या अवयव। तो इसको क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं काल। विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन अंकुरब को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? तो इसको खड़ी बोली में बताना है, इसको खड़ी बोली में क्या कहते हैं? तो 92 का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर एक अंकुरित होना। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तिरानवे दिया है, नीचे दिए गए वाक्य के लिए सही मुहावरा बताइए। युवकों को खालिस्तान होने पर भी विवाह करना चाहिए। तो युवकों को खालिस्तान होने पर ही विवाह करना चाहिए। तो इसका आंसर क्या होगा यहाँ पर? तो तिरानवे का विकल्प नंबर सी अपने पैरों पर खड़े, अपने युवकों को अपने पैरों पर खड़े होने पर ही विवाह करना चाहिए। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो अगला दिया है, यहाँ से आपके जो आगे के जो क्वेश्चन दिए गए हैं भाई इस गद्यांश में से आपको बताना होता है। तो यहाँ पर गद्यांश पढ़ लेते हैं दो मिनट में कि आज यहाँ पर देख लेते हैं गद्यांश। माना आज मशीनी युग में बहुत समय बहुत महंगा है, लेकिन तुम थोड़ा अवकाश निकाली, तुमसे दो बातें करनी है। उम्र बहुत बाकी है लेकिन उम्र बहुत छोटी भी तो है। एक स्वप्न मोती का है तो एक स्वप्न रोटी भी तो है। घुटनों में माथा रखने से घुटनों में माथा रखने से पोखर पार नहीं होता है। और यहाँ पर देख लेते हैं, सोया है विश्वास जगा लो, हम सबको नदियाँ तरनी है। और मन छोटा करने से मोटा काम नहीं छोटा होता है। नेह कोश को खुलकर बांटो कभी नहीं टोटा होता है। आंसू वाला अर्थ न समझो तो सब ज्ञान व्यर्थ जाएगा, मत सच का आभास दबा लो, शाश्वत आग नहीं करनी है। तो इस प्रकार यहाँ पर आपके लिए इसमें से अब आपको यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आज के मशीनी युग में समय महंगा होने का तात्पर्य क्या है। तो यहाँ पर इसका तात्पर्य समय महंगा होने का क्या तात्पर्य है। तो चौरानवे में आपका जो सही आंसर होगा वह आपका विकल्प नंबर बी की व्यक्ति समय के साथ बंध गया है। तो ये आपका जो है बी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंचानवे, मोती का स्वप्न और रोटी का स्वप्न का क्या तात्पर्य है। क्वेश्चन नंबर पंचानवे में बताना है मो, मोती का स्वप्न और रोटी का स्वप्न। तो पंचानवे का सही आंसर है यहाँ पर वैभव युक्त जीवन व आवश्यकताओं की पूर्ति। तो ये आपका यहाँ पर सही आंसर है, मोती का स्वप्न और रोटी का स्वप्न। अगला क्वेश्चन क्या है, घुटनों में माथा रखने से पोखर पार नहीं होता है, पंक्ति का भाव क्या है। यहाँ पर पंक्ति का यहाँ पर भाव बताना है क्या है इस पंक्ति का भाव। तो घुटनों में माथा रखने से पोखर पार नहीं होता है, इस पंक्ति का जो यहाँ पर भाव है, अर्थ है वह क्या है। तो छियानवे का आपका सी राइट आंसर है, मानव निष्क्रिय होकर आगे नहीं बढ़ सकता है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो मन और स्नेह के बारे में कवि क्या परामर्श दे रहा है। तो संतानवे में आपके लिए बताना है मन और स्नेह के बारे में कवि क्या परामर्श दे रहा है। तो आपका सही आंसर है कि मन से हार नहीं माननी चाहिए तथा स्नेह बांटने से कम नहीं होता। तो ये जो है आपका विकल्प नंबर डी यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर डी संतानवे का। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर अंठानवे अंठानवे है, सच का आभास क्यों नहीं दबाना चाहिए। तो सच का आभास जो है क्यों नहीं दबाना चाहिए, ये आपके लिए नाइन्टी अंठानवे में बताना है। तो आपका सही आंसर है इससे वास्तविक समस्याएं समाप्त नहीं होती हैं। तो सच का आभास क्यों नहीं दबाना चाहिए, क्योंकि इससे वास्तविक समस्याएं जो है समाप्त नहीं होती हैं। क्वेश्चन नंबर आपका निन्यानवे यहाँ पर दिया गया है, अरविंद शब्द का पर्यायवाची शब्द कौन सा है। तो अरविंद शब्द का जो पर्यायवाची है कमल है, गुलाब है, कल्प वृक्ष है या केवड़ा है। तो क्वेश्चन नंबर 99 का विकल्प नंबर एक कमल आपका यहाँ पर सही आंसर है। कमल जिन्होंने बताया उनका सही आंसर है। छंद की हर पंक्ति को चरण या खाली स्थान कहा जाता है, पाद, यति, गति या गण। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर सौ का विकल्प नंबर एक राइट आंसर की छंद की हर पंक्ति को चरण या पाद कहा जाता है। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर एक राइट आंसर है। तो इस प्रकार अपना यहाँ पर जो है प्रैक्टिस सेट कंप्लीट हुआ। कैसा लगा ये वीडियो, यहाँ पर सौ क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं तो कमेंट में आपके लिए जरूर बताना है कि ये वीडियो आपके लिए कैसा लगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और इसी तरह की और प्रैक्टिस सेट अगर आगे आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब अवश्य कर लें और कमेंट में जरूर बताएँ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।